नमस्कार, आपका हमारे youtube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बात करते हैं कि जो Cuet pg 2023 है उसके अंदर जो Photo Upload करने में किसी जो समस्या आ रही है उसका निदान किस तरह से करेंगे। तो उसके लिए आपको सबसे पहले वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना है। अगर आपसे Photo Upload नहीं हो पा रही है तो आप हमें हमारे Instagram हैंडल है उस पर भी आप जो डिस्क्रिप्शन में आपको यहाँ पे नीचे मिल जाएगा उस पर आप क्लिक करके हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे जो फ़ोटो है आपको वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है इस पर कैप्चर इस पर क्लिक करके। अब जैसे आपको ये Photo Upload करनी है और आप ये Photo Upload नहीं हो रही है तो आपको सबसे पहले यहाँ पे इस पर क्लिक करके आपको एडिट पे क्लिक कर देना है। आप एडिट पे जैसे क्लिक करोगे तो आपकी फ़ोटो है वो पेंट के अंदर ओपन हो जाएगी। इसको रिसाइज करना है तो आपको यहाँ पे रिसाइज पे क्लिक करना है और इधर आपको जो पिक्सल का ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक कर दीजिएगा। पिक्सल पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे आपको सबसे पहले इस जो चेकमार्क है इसको आपको हटा देना है। इसको हटाने के बाद आपको जो हॉरिजेंटल है इसके अंदर आपको तीन सौ सत्तर, तीन सौ सत्तर कर दीजिएगा या 302 भी आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। और वर्टिकल में आपको यहाँ पे 370 आपको सेलेक्ट कर लेना है और ओके पे क्लिक कर देना है। ठीक है, अब यहाँ पे आप ओके पे क्लिक कर देते हो। इसके बाद आपको यहाँ पे ये फ़ोटो आपको यहाँ पे सेव एज जेपीजी पिक्चर पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपकी फ़ोटो यहाँ पे सेव हो जाती है। ठीक है, यहाँ पे रिप्लेस कर देते हैं। इसके बाद Photo Upload हो अगर नहीं हो फिर भी तो आपको यहाँ पे क्या करना है, तो आपको यहाँ पे जो ये फ़ोटो है इसको यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत क्रूप करना है। यहाँ पे आपको इतना इतना इस फ़ोटो को इतना कर लेना है। आप यहाँ पे करना बता देते हैं। तो आपको यहाँ पे जो सिलेक्ट ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करके यहाँ पे इतना आपको सिलेक्ट करके यहाँ पे इसको क्लिक कर देना और क्रूप पे क्लिक कर देना है। अब इतना ही, क्योंकि यहाँ पे जो 80% फेस मांग रहा है तो आपका यहाँ पे ओनली फेस यहाँ पे आपका रिकॉग्नाइज होगा। अब यहाँ पे इतना क्लिक कर देते हैं तो आपको यहाँ पे जो फॉर्म है उस पर आ जाना है। अब आपको यहाँ पे जो फ़ोटो है उसको आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आप अगर जो ओरिजिनल फ़ोटो है वो अपलोड करना चाहते हैं आप तो आपको यहाँ पे अपलोड ओरिजिनल पे क्लिक कर देना है और अपलोड पे क्लिक कर देना है और आपको कुछ देर वेट करना है। अब यहाँ पे आपको जो देखने को मिलेगा कि आपका जो इमेज और फाइल है अपलोड सक्सेसफुली हो चुका है, तो ओके पे आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, इसके बाद आपको अपलोड डॉक्यूमेंट आपको देखने के लिए अपलोड डॉक्यूमेंट पे क्लिक कर देना है तो आपको यहाँ पे आपकी फ़ोटो अच्छी तरह से आपको शो हो जाएगी। अगर आपको यहाँ पे इसी तरह आपको यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड कर देना है, ठीक है। सिग्नेचर अपलोड करने में काफ़ी ज़्यादा समस्याएं नहीं आती है। अब हमारा यहाँ पे जो फ़ोटो और सिग्नेचर है दोनों अपलोड हो चुके हैं, ठीक है। हमारा फ़ोटो भी यहाँ पे सिग्नेचर भी अपलोड हो चुका है। फ़ोटो के अंदर आपका क्या क्या करना है कि आपका फ़ोटो बैकग्राउंड है वो वाइट ही होना चाहिए, ठीक है, या आपका एक यानी बैकग्राउंड आपका सेम कलर का लाइट होना चाहिए, तो आपकी फ़ोटो यहाँ पे रिजेक्ट नहीं होगी, अन्यथा आपकी फ़ोटो रिजेक्ट हो सकती है या आपको फिर से एडिटिंग के लिए बोला जा सकता है, ठीक है। इससे पहले आप पहले ही जो फ़ोटो है उसको अच्छी तरह से क्लिक करके अपलोड करें। अगर अपलोड करने में और किसी प्रकार की कोई समस्या आती है तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं। और रिसाइज करने के लिए आपको ये एक ऐप बता देते हैं। आपको यहाँ पे जो एक ऐप डाउनलोड करना होगा, आर आई ओ टी जो ऐप है वो आपको यहाँ पे गूगल पे डाउनलोड कर लेना है। गूगल से ये फ्री ऑफ कॉस्ट ऐप है, काफ़ी अच्छी इसकी सर्विस है। अब हम यहाँ पे ये Photo Upload कर लेते हैं और इसकी साइज़ आपको कम या ज़्यादा करनी है तो आप इससे इस स्क्रॉल बार को अपलोड इधर इधर करके आप कर सकते हैं। और अगर आपको डायरेक्ट आपको यहाँ पे जो साइज़ है वो चेंज करनी है तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। इसको रेशियो को हटा देना है, यहाँ पे 302 370 कर देनी है और ओके पे क्लिक कर देना है, तो आपकी फ़ोटो यहाँ पे रिसाइज हो जाएगी। इस तरह से आपको Photo Upload करनी है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद, जय।